दोस्तों, Udhayanidhi stalin के सनातन धर्म पर बयान को लेकर बीजेपी और डीएमके में ठन गई है। सनातन धर्म पर Udhayanidhi stalin ने जो बयान दिया उसके बाद बीजेपी आईटी सेल के हेड Amit Malviya पर FIR दर्ज हो गई है और आरोप लगाया गया है कि स्टालिन के बयान को तोड़ मरोड़कर Amit Malviya ने जेनोसाइड अपनी तरफ से जोड़ दिया। आरोप यह लगाया गया है कि Amit Malviya ने झूठ फैलाया कि Udhayanidhi stalin ने जेनोसाइड यानी नरसंहार की बात की, जबकि स्टालिन का कहना है कि उन्होंने इस तरह की कोई बात नहीं की और बीजेपी नेता झूठ फैला रहे हैं। अब इस मुद्दे पर Amit Malviya पर FIR के बाद PM Modi को सीएम mk stalin ने भी जवाब दिया है। क्यों जवाब दिया है, इसकी भूमिका यह है कि PM Modi ने बीजेपी नेताओं को एक सलाह दी थी। यह हेडलाइन आप देखिए कि सनातन पर बयान का सख्ती से दे जवाब, इंडिया बनाम भारत पर बोलने से बचें, PM Modi की मंत्रियों को सलाह। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने मंत्रियों की बैठक ली जिसमें एनडीए के मंत्रियों को सलाह दी गई है। PM Modi ने मंत्रियों से कहा कि वे सनातन धर्म पर Udhayanidhi के बयान का सही से जवाब दें और इंडिया बनाम भारत के विवाद में ना बोलें। तो ये सलाह PM Modi ने दी है कि Udhayanidhi stalin ने जो जवाब दिया, जो सनातन, तो PM Modi ने यह सलाह दी है कि Udhayanidhi stalin ने सनातन धर्म पर जो बोला उस पर खूब राजनीति की जाए। अब इसको लेकर सीएम mk stalin ने PM Modi को जवाब दिया है। अपने बेटे के बयान पर हो रही राजनीति को लेकर क्या कहते हैं mk stalin, मैं दिखाता हूं आपको बयान स्टालिन का। इसमें mk stalin कहते हैं कि Udhayanidhi ने क्या बोला ये पूरी बात जाने बिना प्रधानमंत्री का comment करना सही नहीं है। बीजेपी समर्थक ताकतें सिद्धांतों को लेकर Udhayanidhi के स्टैंड को बर्दाश्त नहीं कर पा रही और फेक नैरेटिव फैलाया जा रहा है। आगे स्टालिन कहते हैं, जबकि Udhayanidhi ने सनातन पर बोलते हुए तमिल या अंग्रेजी में कहीं भी जेनोसाइड शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। बीजेपी द्वारा पोषित सोशल मीडिया के द्वारा उत्तर भारत के राज्यों में यह झूठ फैलाया जा रहा है। तो ये mk stalin का कहना है कि उत्तर भारत के राज्यों में बीजेपी समर्थक सोशल मीडिया वाली ताकतें और मीडिया के एंकर झूठ फैला रहे हैं, ये mk stalin ने आरोप लगाया है। हालांकि PM Modi के आदेश पर तमाम मंत्री ये प्रचार करने में जुट गए हैं कि सनातन धर्म का विरोधी है इंडिया गठबंधन। दोस्तों, स्टालिन के बयान की जहां तक बात है, Udhayanidhi stalin के बयान की, मुझे लगता है कि बेहद गैर जरूरी बयान दिया गया था। हालांकि जेनोसाइड जैसे शब्दों का उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, यह बीजेपी नेताओं ने अपनी तरफ से जोड़ दिया। फिर भी अगर राजनीति के लिहाज से देखा जाए तो इस तरह का बयान देने से बचना चाहिए था। भले ही तमिलनाडु में नुकसान नहीं हो, लेकिन मध्य प्रदेश और राजस्थान में चुनाव आने वाले हैं, तो Udhayanidhi stalin, उसके बाद प्रियंक खड़गे और अब ए राजा के बयान एक तरह से आग में घी डालने का काम करते हैं और असल मुद्दों से बचकर बीजेपी को निकलने का रास्ता देते हैं। यही वजह है कि PM Modi के आदेश पर आज Smriti Irani का भी बयान सामने आया, रविशंकर प्रसाद का भी बयान सामने आया। तमाम बीजेपी नेता PM Modi, Modi के आदेश को मानते हुए इस मुद्दे पर राजनीति में जुट गए हैं। आप सनातन धर्म पर इंडिया गठबंधन के नेताओं के इस तरह के बयान, PM Modi के अपने नेताओं को सलाह देने और mk stalin के जवाब पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। नमस्कार।